Hello and welcome back to Kiran commerce zone. So दोस्तों, एग्ज़ाम का जो इंतज़ार था अब वो ख़त्म हो गया। आपका एग्ज़ाम 16 मार्च से शुरू हो रहे हैं। आई होप आप सबने अपनी प्रिपरेशन तो कर रखी है, काफ़ी समय से आप इसकी प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आई होप आपकी प्रिपरेशन अच्छी है और आप अच्छे से विद कॉन्फिडेंस ये एग्ज़ाम देने आप जाओगे। दोस्तों, ये जो हमने सीरीज़ शुरू की थी MCQs की, 900 MCQs की सीरीज़ लगभग आधे से ज़्यादा ख़त्म हो चुकी है और आई थिंक कि दो ढाई सौ क्वेश्चन और है जो हम एग्ज़ाम से पहले कवर कर लेंगे। आज हम क्वेश्चन नंबर 271 से शुरू करेंगे। आपको ये बता दूँ कि ये जो पीडीएफ है 900 MCQs की जो, जो कि हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं, ये आपको मिलेगी किरण commerce zone की ऐप पर। उसी ऐप पर आपको टेस्ट भी हैं। अभी वो mock test देना भी आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक बार आप खुद को एनालाइज करो और देखो कि आपकी प्रिपरेशन का लेवल क्या है। काफ़ी टफ कंपटीशन होने वाला है, तो आप तैयार रहो, प्रिपरेशन पूरी आप करके रखो। और अब जो हमारे पास अभी टाइम बचा है, बारह तेरह दिन बचे हैं, तो इसमें आप कुछ भी नया मत पढ़ो, जो पुराना है उसी को रिवाइज़ करो, नया आपको पढ़ने की अब ज़रूरत नहीं है। MCQs पे ज़्यादा फोकस करो, टाइमिंग वगैरह ये सब देखना आपने। तो आज मैं क्वेश्चन नंबर 271 से शुरू करूंगा और आज के सेशन में भी हम 20-25 क्वेश्चन कवर करने की कोशिश करेंगे और बहुत जल्द ये MCQs की सीरीज़ भी मैं ख़त्म कर दूंगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। आज का question 271, meaning of credibility of going concern. इस गोइंग कंसर्न का मतलब क्या है? तो आपको मैंने बताया था अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स में कि गोइंग कंसर्न का मतलब कि बिजनेस जो है वो चलता रहता है, बिजनेस को हम बंद नहीं करते। तो गोइंग कंसर्न का मतलब क्या है? बिजनेस हम जब शुरू करते हैं तो उसका जो मोटिव होता है वो है प्रॉफिट कमाना, और बिज़नेस जो है कभी भी हम ये सोच के शुरू नहीं करते कि हम इसको साल या दो साल के बाद बंद करेंगे। बिज़नेस एक गोइंग कंसर्न है, मतलब चलता रहता है जब तक हम चाहें। So meaning of credibility of going concern is A closing of business, B opening of business, C continuing of business, D none of this. तो इसका जो आंसर रहेगा that is continuing of business, के बिजनेस को हम कंटिन्यू करते हैं, बंद नहीं करते। C is the right answer. चलिए दोस्तों नेक्स्ट पे मूव कर लें, इसका आंसर टिक कर दूं। Question number 272, following is the statement of revenue and expenses for a specific period of time. इनमें से कौन सा है जो इनकम और एक्सपेंस के बारे में की स्टेटमेंट हमें बताता है? A trading account, B trial balance, C profit and loss statement, D balance sheet. देखिए इसमें ट्रेडिंग अकाउंट भी है और प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट भी, ये दोनों ही हमें इनकम और एक्सपेंस के बारे में बात करते हैं। सो इसके लिए आंसर होना चाहिए बोथ ए एंड सी, जो कि ऑप्शन में नहीं है, लेकिन इसका आंसर होना चाहिए बोथ ए एंड सी। चलिए दोस्तों नेक्स्ट पे मूव करते हैं। Question number 273, Element of cost of product, किसी प्रोडक्ट की जो कॉस्ट है उसके, उसमें कौन कौन से एलिमेंट यूज़ होते हैं, मटेरियल, लेबर, एक्सपेंस ओनली या D material labour and expense. तो किसी भी प्रोडक्ट की कॉस्ट में मटेरियल, लेबर और एक्सपेंस दोनों यूज, तीनों यूज़ होते हैं। सो आंसर रहेगा डी। क्वेश्चन नंबर 274, ये इनकम टैक्स का क्वेश्चन है। Dash of income tax act is related to residential status. इसमें से कौन सी सेक्शन है जो रेजिडेंशियल स्टेटस से रिलेटेड है? तो सेक्शन 6 है जो एसएससी की रेजिडेंशियल स्टेटस के बारे में बात करती है। सो आंसर इज, uh, बी, यानी सेक्शन 6। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं क्वेश्चन, uh, दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 275, if the partners capital account are fixed salary payable to partner will be recorded. अगर पार्टनर का कैपिटल अकाउंट फिक्स्ड है तो हम पार्टनर को जो सैलरी देते हैं उसको हम कहाँ रिकॉर्ड करेंगे? देखिए आपको पता है कि जब हम, अ, पार्टनर का कैपिटल अकाउंट फिक्स बनाते हैं उसमें दो तरह के अकाउंट बनते हैं, एक पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट जिसमें पार्टनर की कैपिटल, एडिशनल के ओपनिंग कैपिटल, एडिशनल कैपिटल या ड्राइंग्स आउट ऑफ कैपिटल हम वो दिखाते हैं। और बा-, बाकी जितनी भी पार्टनर्स की इनकम्स हैं, फॉर एग्जांपल पार्टनर्स को जो जो भी दिया जाता है, सैलरी दी जाती है, अ, कमीशन दी जाती है, बोनस दिया जाता है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दिया जाता है, शेयर ऑफ प्रॉफिट दिया जाता है, तो जितने भी पार्टनर्स को पेमेंट की जाती हैं वो सारी की सारी करंट अकाउंट में आती हैं और उसकी क्रेडिट साइड में आती हैं। तो अगर हम सैलरी दे रहे हैं पार्टनर को और पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट फिक्स्ड है, सबसे पहले ये करंट अकाउंट में आएगी और कौन सी साइड में आएगी, आएगी हमेशा क्रेडिट साइड में। सो इसका आंसर रहेगा on the credit side of partners current account. Debit side में ड्राइंग्स या इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स आती हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट पे मूव करते हैं। Next is arrange cash, building, goodwill, debtor and machine in balance sheet in order of liquidity. Liquidity के ऑर्डर में हमें इनको अरेंज करना है। लिक्विडिटी का ऑर्डर हो गया कि जो चीज़ सबसे जल्दी कैश में कन्वर्ट होगी उसको पहले लिखना है और जो सबसे लास्ट में कैश में कन्वर्ट होगी वो सबसे आखिर में आएगी। So debtor, cash, building, goodwill. देखिए सबसे पहले तो कैश ही है, क्योंकि कैश तो हार्ड कैश है, इसको तो कैश में कन्वर्ट करने की ज़रूरत ही नहीं है। तो कैश, दूसरा डेटर्स। डेटर्स कौन से होते हैं? जिनको हम उधार में कोई चीज़ बेचते हैं। तो इसका आंसर रहेगा B, cash, debtor, machine, building और लास्ट में आएगी goodwill. Question number 277, which of the following transaction will result in higher balance in the bank column of cash book in comparison to passbook. इसमें से किस ट्रांजैक्शन की वजह से हमारी कैश बुक का जो बैलेंस है वो ज़्यादा आएगा? A, cheque issued but not presented for payment. देखिए अगर हम चेक इशू करेंगे तो हमारी कैश कैश का जो बैंक कॉलम है वो कम हो जाएगा, यानी माइनस हो जाएगा। इंटरेस्ट अलाउड बाय बैंक, अगर बैंक इंटरेस्ट हमें देगा तो हमारा बैंक बैलेंस बढ़ जाएगा। हमें बताना है कि एज कंपेयर टू पासबुक किस ट्रांजैक्शन की वजह से हमारा कैश बुक का balance as compare to passbook कम दिखेगा। तो चेक इशू करते हैं, तो <clears throat> लेकिन वो अगर बैंक में प्रेजेंट नहीं होते पेमेंट के लिए तो अल्टीमेटली हम जो हमारी कैश बुक है उसमें तो माइनस कर देंगे, लेकिन बैंक से वो बैलेंस कटेगा नहीं, क्योंकि बैंक से वो चेक अभी वो पैसा जो है अभी निकला नहीं, इसलिए बैंक बैलेंस हमें बड़ा दिखेगा। बैंक अगर हमें इंटरेस्ट अलाउ करता है तो अगेन बैंक बैलेंस आपका as compare to cash balance बड़ा दिखेगा। Bank charges enter twice in the cash book, अगर हमने बैंक चार्जेस कैश बुक में दो बार लिख दिए हैं तो अल्टीमेटली हमारा कैश बुक जो है वो कम दिखेगा एज़ कंपेयर टू हमारी जो बैंक की पासबुक है। तो इन तीनों की वजह से हमारा जो कैश बुक, जो हमारी कैश बुक है उसका जो बैंक कॉलम है बैंक की पासबुक से कम दिखेगा, यानी बैंक बैलेंस से कम दिखेगा। लेकिन fourth D cheque paid into bank but into bank for collection but not yet credited, अगर हमने बैंक में चेक जमा किए हैं, इसका मतलब जब हम बैंक में चेक जमा करेंगे हमारा कैश बैलेंस बढ़ जाएगा, लेकिन बैंक में वो जमा नहीं हुए, इट मीन्स कि हमारा कैश, जो हमारी कैश बुक है उसका जो बैंक कॉलम है एज़ कंपेयर टू पासबुक हमें ज़्यादा दिखेगा। तो D is the right answer, जिसकी वजह से हमारी जो कैश बुक है उसका जो बैंक कॉलम है एज़ कंपेयर टू पासबुक ज़्यादा दिखेगा। बाकी इन तीनों में ए बी सी तीनों में हमारा जो कैश बुक का कॉलम है, बैंक वाला कॉलम, वो एज़ कंपेयर टू पासबुक कम दिखेगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट पे मूव करते हैं। While passing an opening entry all the assets are dash while all the liabilities are, इसमें एक ब्लैंक आ गए। तो जब हम ओपनिंग एंट्री डालते हैं तो सारे एसेट्स को हम क्या करते हैं, सभी एसेट्स डेबिट कर देते हैं, क्योंकि आपको पता ही है कि assets always has debit balance और नील बैलेंस, तो लाइबिलिटी को हम क्या कर देते हैं, क्रेडिट कर देते हैं। तो ओपनिंग एंट्री में एसेट्स को डेबिट किया जाता है और लाइबिलिटीज़ को क्रेडिट किया जाता है, इसलिए हमारा आंसर रहेगा ए। चलिए next question, the trading and profit and loss account is prepared under which attribute of accounting. देखिए अकाउंटिंग जो प्रोसेस है उसमें अ, मैंने आपको बताया था कि identification, measuring, recording, summarising, analysing वगैरह ये सब होता है। तो जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है ये किस स्टेज पे जाके हमें दिखाई देता है या किस स्टेज पे हम इसको कैलकुलेट करते हैं, तो वो करते हैं कब, at the time of summarising. आपको पता है जब हम सम, समराइजिंग करते हैं, जो अकाउंटिंग प्रोसेस में एक स्टेज है उसके अंदर हम ट्रायल बैलेंस बनाते हैं और ट्रेडिंग और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाते हैं। Under trading and profit and loss account भी इसी के अंदर बनाते हैं। So summarising is the right answer. चलिए दोस्तों next is which of the following is most relevant accounting information for taxation authority. जो टैक्सेशन अथॉरिटीज़ होती है उनके लिए कौन सी इंफॉर्मेशन सबसे ज़्यादा रेलिवेंट है। देखो टैक्सेशन अथॉरिटीज़ का काम है टैक्स लगाना, और टैक्स हमेशा वो किस पे लगाते हैं, प्रॉफिट पे। ना तो वो कैश बैलेंस पे लगाते हैं, ना फिक्स एसेट पे कोई टैक्स लगता है, ना क्रेडिट सेल पे लगता है। उनको मतलब है प्रॉफिट से, तो उनके लिए जो सबसे रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन है वो है profit generated during the year, जिसके ऊपर उनको टैक्स लगाना है। Next, the term sale is use for the sale of. Term sale हम किसके लिए यूज़ करते हैं, आप सबको पता है कि टर्म सेल जो है हम सेल ऑफ गुड्स के लिए यूज़ करते हैं और and is never use for the sale of asset. Assets के लिए टर्म सेल नहीं यूज़ की जाती। आपको याद होगा मैंने आपको बताया था कि जब जिस चीज़ का हम बिजनेस करते हैं, जिस चीज़ में हम डील करते हैं, अगर हम वो चीज़ बेच रहे हैं तो उसको हम सेल लिखेंगे, और इसके अलावा कोई और चीज़ बेच रहे हैं तो वो हमारे लिए एसेट होगा, उसका नाम ही लिखा जाता है। तो टर्म सेल हम सिर्फ उस चीज़ के लिए यूज़ करते हैं जिस चीज़ का हम बिजनेस करते हैं, और बाकी के लिए हम जो टर्म जो है वो एसेट ही यूज़ करेंगे। Question number 282, trial balance can not be prepared in. Trial balance कहाँ हम नहीं बना सकते? A single entry system, B double entry system, C accrual system, D mercantile system. बाकी इन तीन सिस्टम्स में हम ट्रायल बैलेंस बना सकते हैं, लेकिन सिंगल एंट्री सिस्टम में ट्रायल बैलेंस नहीं बनता, क्योंकि सिंगल एंट्री सिस्टम में हम एक्सपेंसेस को, इनकम्स को अलग से रिकॉर्ड नहीं करते। सो उस केस में हम ट्रायल बैलेंस नहीं बना सकते, क्योंकि ट्रायल बैलेंस के अंदर आपको तीनों तरह के अकाउंट रियल पर्सनल नॉमिनल बनाने पड़ते हैं, जबकि सिंगल एंट्री सिस्टम के अंदर आपको, अ, अ, एक कैश अकाउंट होता है एसेट्स की बात करें, या फिर पर्सनल अकाउंट होते हैं, तो उसमें नॉमिनल अकाउंट एक्सपेंस इनकम हम रिकॉर्ड नहीं करते, इसलिए single entry system trial balance, sorry trial balance जो है सिंगल एंट्री सिस्टम के अंदर नहीं बनता। चलिए दोस्तों नेक्स्ट पे मूव करते हैं। An account is having debit balance is establish when. किसी अकाउंट का डेबिट बैलेंस कब इस्टेब्लिश्ड होता है, कब हम मानते हैं कि ये डेबिट बैलेंस है, ये मैंने आपको पहले ही बताया, बड़ी बार हमने जब लेजर भी की है। कौन सा बैलेंस डेबिट होगा, कौन सा क्रेडिट, सिंपल लॉजिक है, जो साइड बड़ी होगी उसी का बैलेंस बोला जाता है। फॉर एग्जांपल अगर डेबिट साइड बड़ी है तो डेबिट बैलेंस, और अगर क्रेडिट साइड बड़ी है तो क्रेडिट बैलेंस। तो अगर किसी साइड का डेबिट बैलेंस है तो इसका मतलब क्या होगा, A the last entry of the accounting period was posted in the debit side, बिल्कुल गलत कि लास्ट एंट्री हमने डेबिट साइड में पोस्ट की है। The amount of debit exceeds the amount of credit, तो यही मैंने बताया। डेबिट बैलेंस का मतलब डेबिट साइड का बड़ा होना as compare to credit side, और क्रेडिट बैलेंस का मतलब क्रेडिट साइड का बड़ा होना as compare to debit side. So B will be the right answer. चलिए दोस्तों नेक्स्ट पे मूव करते हैं। 284, cheque received and paid into bank on the same date is recorded in. अगर हमें कोई चेक रिसीव हुआ और सेम डेट को हमने बैंक में जमा करा दिया, उसको हम कहाँ लिखेंगे? आपने कैश बुक बनाई होगी, तो अगर हमें चेक मिला और उसी दिन हमने बैंक में जमा करवा दिया तो कैश बुक जो होती है उसका जो बैंक कॉलम होता है उसको हम वहाँ पे रिकॉर्ड करेंगे। लेकिन अगर मान लो एक चेक आपको आज मिला और आपने कल जमा करवाया, काफ़ी सारे बच्चों को डाउट्स भी हैं कि एक चेक अगर मान लो आज आपको मिला और आपने कल जमा करवाया तो आज के दिन की एंट्री हम रिकॉर्ड नहीं करते एज़ पर सीबीएसई जो हमारा सिलेबस है। तो वो अब पहले होता था कि पहले उसको कैश में लिख दिया जाता था, फिर अगले दिन जब बैंक में जमा कराते थे तो कॉन्ट्रा एंट्री बनती थी, लेकिन अब ऐसा नहीं होता। अब जिस दिन हमें चेक मिला, अगर हमने उस दिन सपोज जमा नहीं करवाया, अगले दिन करवाया, तो अगले दिन की हम एंट्री पास करेंगे चेक इन हैंड के साथ। अ, जिस दिन चेक मिला उस दिन की एंट्री हम पास नहीं करते। तो याद रखना, चेक आज मिला और आपने कल जमा करवाया, अब उस केस में कॉन्ट्रा एंट्री नहीं बनती, पहले बनती थी। ठीक है, तो अगर आज मिला और आज ही जमा करवा दिया तो, तो हम bank column of cash book लिखेंगे।
तो A is the right answer. Question number 285, social accounting system India is classified into, तो ये आप याद रख लो, public private and joint sector है इसका आंसर। चलिए दोस्तों next is what is call money. दोस्तों कॉल मनी किसे कहते हैं? ये वो पैसा होता है जो एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन दूसरे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को ओवरनाइट के लिए देता है, यानी एक दिन के लिए देता है, और कॉल मनी यानी जब उसने मांगा तभी वापस करना पड़ेगा, तो उसी, उसी को कॉल मनी कहते हैं। तो एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जब दूसरे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को एक तरह का लोन देता है, ओवरनाइट लोन, यानी एक दिन के लिए लोन देता है, तो उसको हम कॉल मनी कहते हैं। So it is an overnight loan in the money market. So answer is A. What is notice money? जब लोन, हाँ, जस्ट अ सेकेंड, चलिए, व्हाट इज नोटिस मनी? जब लोन दिया जाता है 2 से लेके 14 दिन तक, it is loan of above 1 day, यानी आप कह सकते हो 2 से लेके 14 दिन के लिए किसी को अगर लोन दिया जाता है तो उसको हम बोलते हैं नोटिस मनी। चलिए जी नेक्स्ट पे मूव करते हैं। Which of, uh, which from the option below is not a step, uh, uh, from budgetary control. इसमें से कौन सा है जो बजटरी कंट्रोल का स्टेप नहीं है? इस्टेब्लिशिंग ए प्लान और टारगेट फॉर द परफॉर्मेंस, बिल्कुल जी बजट तो इसीलिए बनाया जाता है ताकि हम एक प्लान या एक टारगेट फिक्स कर सकें। रिकॉर्डिंग ऑफ एक्चुअल परफॉर्मेंस, हाँ जी जब हमने प्लान फिक्स किया तो हम फिर उसकी एक्चुअल परफॉर्मेंस भी देखेंगे, तभी तो हम अपने बजट के साथ उसको कंपेयर करेंगे। C comparing the actual with budget figure, वही मैंने बात की कि जो हमने, अ, एक्चुअल में जो हमारी, अ, अ, हमने खर्च किया, मान लो किसी प्रोडक्ट की कॉस्ट के लिए की बात हम कर रहे हैं, तो जितना हमने खर्च किया एक्चुअल में उसको कंपेयर करेंगे जितना हमने बजट बनाया है। नन ऑफ द अबव, तो इसका आंसर रहेगा नन ऑफ द अबव। तो इसमें से कोई भी ऐसी नहीं है जो बजटरी कंट्रोल का स्टेप नहीं है, ये तीनों ही बजटरी कंट्रोल के स्टेप हैं। चलिए next is long term budgets are prepared for. Long term budget किसके लिए बनाया जाता है? कैपिटल एक्सपेंडिचर लॉन्ग टर्म के लिए होती है, आप सबको पता है। रिसर्च एंड डेवलपमेंट लंबे समय के लिए की जाती है, क्योंकि रिसर्च एंड डेवलपमेंट तो बहुत अच्छा खासा लंबे समय लगता है किसी भी चीज़ की रिसर्च और डेवलपमेंट के लिए। लॉन्ग टर्म फाइनेंसेस अगेन लंबे समय के लिए लिखा है लॉन्ग टर्म, तो लॉन्ग टर्म बजट इन सबके लिए होता है। So D is the right answer. चलिए दोस्तों नेक्स्ट पे मूव करते हैं। Which of the following taxes have been subsumed in GST. अब जीएसटी में इन सबको हटा दिया गया, किस किस को हटा दिया गया? सेंट्रल सेल टैक्स हटा दिया गया है बिल्कुल, central excise duty service tax ये भी हटा दिया, वैल्यू एडेड टैक्स ये सारे हटा दिए, इसलिए आंसर रहेगा ऑल ऑफ द अबव। इन सबको हटाकर हमने क्या लाया है, नया टैक्स लगाया जो जीएसटी, तो, अ, D is the right answer. तो दोस्तों ये थे आज के MCQs। नेक्स्ट अब डेली MCQs लाऊंगा मैं, ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव MCQs हम डेली करेंगे ताकि हमारा जो बचे हुए MCQs हैं, मुझे लगता है ढाई तीन सौ MCQs होंगे, इससे ज़्यादा क्या ही होंगे, ताकि वो ख़त्म हो जाएँ। तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो आपका नेक्स्ट सेशन में, अ, 291 से शुरू करेंगे, कोशिश करेंगे 20 से 25 MCQs करने की। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू वेरी मच।